चलिए सर हम बात करते हैं अज्जिस्मेंट ही कितने अज्जिस्मेंट हो गए थे हमारे 22 हो गए 22 हो गए 22 अज्जिस्मेंट हो गए कितने अज्जिस्मेंट हो गए हमने 22 अज्जिस्मेंट अभी तक कर लिये हैं आते हैं 23 अज्जिस्मेंट पर 23 अज्जिस्मेंट क्या कहता है 23 अज्जिस्मेंट किस पर है और वल्वेल््यूद ό अज्जिस्मेंट अगर आपको ऊवर्वेल्यूट समझ में आजाएं ना तो हूं अंदर वेल्यूठ खुदब़़ंहं अज्जिस्मेंट अजएंगा ओवर वेल्यूड ऑफ स्टॉक अब ओवर वेल्यूड का मतलब क्या होता है आपने ज्यादा ज्यादा दिखा दिया है अब इसको रेक्टिफाई कैसे किया जाएगा एक एक एक्जामपल देखना सपोस करो कि मैं आपके सामने एक ट्रेडिंग अकाउंट बना रहा हूं एक ट यहां लिखा मैंने ओपनिंग स्टॉक पचास अजार यहां लिखा मैंने क्लोजिंग स्टॉक चालिस अजार यहां लिखा मैंने सेल्स एक लाग यहां लिखा मैंने परचेज पीस अजार तो बताओ जीपी क्या आएगा जीपी बताओ एक चालिस और यही आ जाएगा एक चालिक्स में से सतर जाएंगे तो सतर अजार जीपी है माल लेते पी लुप कुछ नहीं है तो यही इन पी बनेगा अब अगर मैं बैलेंशीट बनाऊंगा बैलेंशीट में कैपिटल आएगा और कैपिटल माल लेते हैं पहले से 2,00,00 का है इस capital के अंदर GP, NP कुछ भी जोड दिया हमने कितना जोड़ेंगे यानि ये कितने को हो गया अगले साल की कहानी देखो अगले साल क्या हुआ सर अगले साल opening stock होगा सर अगले साल जो होगा ने ये मान लेते हैं 2020 की कहानी है और हम आगे हैं अब 2021 में अब opening stock opening stock क्या आएगा जो पिछले साल का क्या होगा वही अगले साल क्या बनने वाला है opening that is आपका 40,000 और capital क्या आएगा capital कितना आएगा 2,70,000 profit अगया तो 2,70 मैंने एक adjustment जैसे ही आपने ये लिखा ना है मैंने आपको एक जानकारी दी कि भाईया लास्ट येर का ना closing stock 5,000 से overvalued है यानि लास्ट येर का closing stock आपको यहां दीख रहे हैं वो घलत है और वो 5,000 ज्यादा दिखाया हुआ है तो हम पीछे तो जानी सकते सर back date पे तो जानी सकते अब एक पल को सोचो आप जा रहे हो तो अगर आप back date पे जाते ना तो पता ही क्या करने वाले थे back date पे जाके आप सर बड़ी सीधी सी बात है यहाँ पे आप कितना करने वाले थे इसको सही value लिखते आप error देखो क्या है वहाँ पे क्या बोला error में 5,000 ज्यादा है तो भी यह पिछले साल अगर मैं ठीक करने का मुझे opportunity मिले back date पे तो मैं क्या करते है 35 लिखता अब जिसकी वज़े से मेरा GP कितना आता और जिसकी वज़े से मेरा capital कितना होता ठीक है न यही होता न यहाँ अब यह चीज़े आपको current year में पता चला तो हम अब back date पे जाते तो यह सही करते हैं अब current year में सही करना हो तो जो हमारे back date पे सही करते तो पता है किसमें impact करते हैं क्लोजिंग में और फिर किसमें करते हैं दो ही जगे तो impact मारा आपने एक कहां मारा और एक कहां करा तो वह current year में भी कर सकते हैं जरूरी थोड़ी पिछले date पे जाए तो हमें क्या करना चीए closing को ना छेड़ करके क्योंकि यही तो वापस आया है यही वाला तो यहां पे आया है उठके तो हम यहां से क्या कर दे minus minus कर दे ना कितना minus कर दे बात बन जाएगी same और यहां capital क्या कर दे 5000 से बात same बन गई तो in case of closing stock overvalued हुआ तो हमें दो entry करनी पड़ेगी current transaction में क्या करनी पड़ेगी opening stock को कम करिए और दूसरा capital को minus करिए यह बात समझ मैं ही नहीं clear हो गया लेकिन अगर मैं इसका opposite बोलता कि सर पिछली बार का वैसे आएगा नहीं मैं अगर बोलू कि पिछली बार का इगलती में बताता हूँ आप बताने क्या करोगे मैं बोलू कि last year का opening stock जादा है 2000 से अब imagine करो last year का अगर opening stock जादा रहा होगा तो हम ठीक करेंगे पहले opening stock को opening stock को ठीक करेंगे जो फरक किस पर पड़ेगा opening stock को ठीक करती और जब opening stock सही होगा मतलब मैंने कहा सर पिछले साल का opening stock जादा है कितने से जादा है तो automatically ये भी जादा होगा ये भी समझना होगा आपको क्योंकि opening stock जादा बढ़ा है मेर पास मान लेते हैं कि 10 रुपे का समान है 5 रुपे का खरीद के लाया कितने का समान हो गया मेर पास समान हो गया 15 उसमें से 13 का बेच दिया 2 का बचा है मैं बोलू यार मैंने जो 5 रुपे का समान पढ़ा हुआ है 10 का खरीदा ये गलती लिख दिया ये 4 का होना चीए था तो actual मेर पास समान कितना होना चीए 14 और 13 का बेच दिया तो closing कितना होना चीए जबकि मैं कितना बोल रहा हूँ तो कहीं ने कहीं अगर opening stock के अंदर impact डालोगे तो closing पर पढ़ेगा पढ़ेगा ये नहीं पढ़ेगा वोईस क्लियर नहीं है एक मिंट अब चेक करिए वोईस क्लियर है मैं एक बार दुबारा बता देता हूँ दुबारा से एक बार ले लेते हैं पहले यहां तक समझ में है एक बार फिर से देख लिए कुछ बच्चे कह रहे हैं सर डाउट है अभी तक समझ में नहीं आ रहा कि क्या चल रहे हैं आपे हाला कि मैं देखो opening पे बात नहीं करूँगा अग्जाम में आपके सिर्फ और सिर्फ closing वाला पार्ट है मैं एक पूरा scenario दुबारा बताता हूँ ताकि मैं जब adjustment लिखूना तो बस आपको लगए यही तो होना था आपके सामने में बात करने वाला हूँ ध्यान से सुनिएगा 2022 की latest year की बात करते हैं यह हमारा पी एंडल जिसे ट्रेडिंग अकांट बोल दो साथ के साथ यह हमारा balance sheet ध्यान दीजिएगा मैंने लिखा यहाँ पे sales जिन बच्चों को समझ में नहीं आए वो देख लिजिएगा मैंने लिखा यहाँ closing stock और यहाँ लिखा मैंने opening stock यहाँ लिखा purchase तो हमारा यहाँ पे जो GP या NP कह लो क्योंकि कुछ है नहीं profit लाइक तो यह 140 140 माइनेस पचास अजार कर दोगे तो GP आ गया 90 और यहाँ मैं मान लेता हूं मेरा capital है दो लाग तो आप क्या करोगे सर इस GP को उठा के कहां ले जाओगे add कर दोगे अब बच्चे प्लीज यह ना कहें कि सर GP थोड़ी NP add होता है मान लेते हैं कुछ ही नहीं हमारे पास तो यह यह add हो गया यह आपका पिछली बार की total कहानी है आपके सामने given है जो यह यह पिछले साल की total कहानी मैंने आपको बता दिया है यह समझ में आ रहा है अब इस कहानी के अंदर एक गड़बड़ी है क्या गड़बड़ी है जो कि आपको इस साल तो नहीं पता लगा इस साल पता लगता तो ठीक ही कर लेते हैं आपको next year पता चला और next year क्या पता लगा सर आपको next year पता लगा closing stock found of found overvalued by 2000 on 31-3-2022 date पे ध्यान दिजेगा यह 2000 तो सर यह भी तो 23 होगा आप बताओ हम 23 का काम कर रहे हैं यानि सर यह 23-24 है और यह क्या है 22 तो अब मैं पिछले साल की बात करूँ आपके पास दो साल है एक 22-23 का साल है और एक 23-24 का तो पिछला सालों का बाइस यानि बड़ी सीधी सी बात है अगर मैं मेर पास option होता कि back date पे जाके मैं चीजों को सुधार लू तो बड़े आसानी से मैं सुधार सकता था जैसे अगर मुझे ये option दे जाए कि back date पे जाके सुधार ले भाई तो मैं ये closing stock जो ज़्यादा लिखा था नहीं यहाँ पे मैं घटा देता और कितना घटा था पता है और इससे मेरा जो closing stock result में निकल के आता ना वो आता 38 जैसे ये 38 आता तो मेरा total भी 138 हो जाता और जैसे ही total 138 आता तो automatically हमारा profit भी reduce हो जाता और ये आ जाता हमारा 80 88 होता ना और जैसे ये 88 होता तो यहाँ पे भी जो होता ना हमारा capital वो हो जाता पता है कितना 288 यानि सर एक गलती की वजए से दो जगा majorly impact आया है एक closing stock पे आया है और एक capital पे आया है अब मुझे current year के अंदर देखा जाए तो मैं इसको फिर से हटा देता हूँ यहाँ पे अगर यह scenario पे हम आए तो current year में देखा जाए अगर आपको कुछ यह जानकारी ना पता हो तो आप इस साल के data को अगले साल यूज करते हो इस साल के data में एक तो closing stock है इस साल यूज करोगे जिसको क्या बनाओगे sir opening stock और opening stock कितना बना दोगे आप 40,000 और इस साल के data में आप capital यूज करोगे और capital क्या लिख दोगे अगर आपको error ना पता हो तो आप capital लिखोगे सीधा 290 का अब आपको error पता चल गया अब इस साल हमें error को सुधार ना कि पिछले साल examiner बोलेगा कि अब आप इस साल rectify entry करो तो जब आप इस साल rectify करोगे तो अगर पिछले साल को ध्या जहां फरक आया उसको change कर देंगे तो इस साल भी देखा जाए तो एक capital पर तो फरक आएगा लेकिन इस साल closing stock पर फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि पिछले साल के closing stock पर फरक आया है तो इस साल कहां पर फरक पढ़ रहा होगा opening पर तो इसका मतलब सर ठीक overvalued है तो हम इसको क्य किक एड़ी का करें यहां से माइनस कर दे कितने से माइनस कर दे सर दो हजार एक तो यह अगर और यही थोड़ा सा undervalued तो आप क्या बता सकते हैं इसका क्या result होगा इस overvalued को मैं कर दूँ undervalued undervalued by 1000 कर देता हूं suppose करो तो जब पिछली बार का closing stock undervalued है तो आपका GP कम आ रहा होगा और GP कम का मतलब capital भी कम फिर यही capital यहां उठके आया होगा तो आप यहां पर क्या करोगे plus और यहां भी plus तो दोने concept clear हो गया अगर overvalued हो तब भी क्या करेंगे और undervalued हो तब भी क्या करेंगे यह 11 वी class में यह concept नहीं था आपके जो कि आपके first year के अंदर है यह concept तो आपको प जब हमारे पास extra time मिलेगा तो मैं कुछ advance adjustment है वो अलग से बता दूँँ अभी जितना जितना syllabus का पार्ट चल रहा है उसे मैं चलने देता हूं तो यानि सर यहां पर अगर मैं treatment की बात करूं कि अगर stock के ऊपर treatment की बात करें तो सर इस stock के ऊपर adjustment number कौन सा बन रहा है यह 23 यह 22 अगर हम इसकी बात करते हैं देखिए या तो आपका stock जो होगा और सर stock कौन सा सर closing या तो stock आपको बोलेगा undervalued या stock आपको क्या बोल सकता है सर overvalued या तो undervalued बोल सकता है या overvalued बोल सकता है अगर मैं undervalued की बात करूं तो अभी अभी आपके सामने example था आपने बताए कि दो जगे entry कर देना सर बिल्कुल ठीक हो जाएगा मैंने का सर दो जगे कहां कहां करोगे जो ठीक हो जाए तो आपने बोला सर एक काम करना न एक opening stock में entry करना यही है न यह closing में करें opening में, क्योंकि पिछले साल का closing है सर और एक entry कर देना सर कहां पे जाके आप capital में, यानि सर आप दो जगाए entry कर देना, एक opening stock में और एक कर देना सर कहां पे ले जाके capital में, तो अगर मैं बात करूँ सर opening stock की, तो opening stock में आपने क्या करना है सर और capital में क्या करना है आपने बोला सर अंडर वेल्यूट है तो ओपनिंग स्टॉक में भी क्या कर दीजी आप प्लस कर दीजी और क्या प्लस प्लस यानि एड भी मैं लिख देता हूं आप जब नूटिंग करोगे तो आपको थोड़ा ठीक रहेगा बताइए कोई दिक्कत लेकिन यही कहानी मैंने बोला सर अगर ओवर वेल्यूट हुआ तो क्या होगा बोला आपने यह भी solve कर सकते हैं तो सर ओवर वेल्यूट हुआ तो यहां पर भी दो जग़ा दिखाए जा सकता है कहां कहां दिखाए जाएगा सर एक ओपनिंग स्टॉक में दूसरा सर क्यापटम है लेकिन यहां कहानी अलग है यहां पर हो जाएगा माइनस यहां पर कर दोगे सर आप आपकी किताब में एक सवाल है ऐसा माइनस कर दोगे यानि लस और यहां भी कर दोगे आपकी किताब में एक कुश्चन है कौन सा कुश्चन मिलेगा आपको heading देखिए कि आपके लिखा होगा overvalued of stock adjustment purchase sales कहीं मिले तो आप भी मुझे बताना क्योंकि यह रब 21 नमबर प्रोग्राम में 21 नमबर पर है 11.78 अभी मैं कुश्चन सामने दिखा नहीं रहा अगली क्लास में सारे कुश्चन में दिखा दूँगा जब मैं करूँगा तो capital कितने है क्या पहले दे रखा debtor and creditor 30,600 साइध यह honors में हो या ना हो उसकी चिंता मत करो मैं बता देता हूँ इसमें क्या लिखा है आज पास देख लो जिनका है बागी मैं दिखा दूँगा क्या लिखा हूँ कहता है एक अपरेल को डिसकवर किया कि 31 मार्च 20 में तो सर एक अपरेल 2020 तो यह साल है और 31 मार्च 2020 यही साल होगा यह पिछला साल होगा मैं बात कर रहा हूँ एक अपरेल 2020 को मैंने पाया कि 31 मार्च 2020 वाला तो वह पिछला साल होगा यही साल होगा क्योंकि फाइनेंशल यह मार्च के बाद तो चेंज ही हो जाता है कि ओवर कास्ष ओवर कास्ट या ओवर वेलिए वाइव तॉजार क्या पाया गया कि यहाँ पर जो स्टॉक था वह ओवर कास्थख कितनें ऑवरकास्थ था यहां पे नहीं मेरे पर दस जाए हां रहा है उतक हजार ने रिय contaminer ना देखो कि आ आपक्में भी 3000 है हाँ, एक हजार तो पांचर क्या था, कुछ भी नहीं है, ओनर्स में है कुछन, कुछन सा है, कुछन नमबर 19 है भाई, ओनर्स में पेज नमबर 11.76 पे, यही है ना सेम, तो अब आपको यह अड़्जस्मेंट दे दिया, और देखो पेपर में आया हुआ कुछन है, पेपर में कहता है, कि हजार रुपे से हमारा closing stock, ज्यादा कर रखा है, तो ज्यादा वाला, यह वाला concept आजगा है, यह तो मैंने under वाला बता था, एक आप capital में क्या कर दोगे, और एक closing stock में, opening stock में क्या करोगे, अच्छा हाँ, capital में minus, और opening stock में भी, आप इसके answer को check कर सकते हूँ, और एक चेक करोगे तो capital में से भी आपका क्या हो गया लेस हो जाएगा तो यह बात समझ में आया आपको adjusted purchase में मैंने पहले आपको बताये था अड़ेड़ी ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक एडलेस हो चुका होता है तो इसलिए आपको क्लोजिंग स्टॉक डूणने से तो वहां पर ओपनिंग तो मिलेगा नहीं तो इसलिए उसने किस से माइनस कर दिया सीधा सीधा पर्चेस से समझ में आगई बात आपको तो यह अड़ेस्मेंट नंबर था 23 कोई दिक्कत इसमें एक बार फटा-फट नोट कर लीजिए इसको फिर यहां पीछे तक सबने नोट कर लिया है यहां तक सबका नोटिंग है एक बार यह नोट कर लिये पहले है जी एस्ट वाला में पीडिया भीजू हूँ